हेलो दोस्तों, आज ये प्यारा सा ड्रेस हम आप लोगों के पास में लेकर आए हैं, जो कि एक नंबर के कान्हा जी का ड्रेस है। और साथ में ये पगड़ी भी उनका लाए हैं हम, जो देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। इसमें अगर आप मोती वगैरह से और भी सजाएँगी तो और भी खूबसूरत लगेगा। जैसे कुछ लटकन बनाकर यहाँ पे आप डाल दें, मोती वगैरह अगर यहाँ आप दे दें तो और भी सुंदर लगेगा। तो आइए आज हम इस ड्रेस को बनाते हैं। देखिए इस ड्रेस पे हम कुछ मोती यहाँ पे डाले हुए हैं और साथ में ये इस तरह का इस ड्रेस पे हम उठा उठा हुआ सा बनाए हुए हैं। आइए देखते हैं कैसे बनता है। तो ये तो हम एक नंबर के कान्हा जी का बनाए हुए हैं। अब हमारी बहुत सारी बहनें हैं जो ज़ीरो नंबर के कान्हा जी का पोशाक चाहती हैं कि ज़ीरो नंबर के कान्हा जी का पोशाक बनाएँ। तो चलिए हम ज़ीरो नंबर के कान्हा जी का यहाँ पे आप लोगों को पोशाक बतलाएँगे। उसके लिए चोली हम बना लेंगे। चोली का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चोली बना लेने के बाद में देखिए इस पे हम इस कलर के ऊन से बनाएँगे। तो चोली बना लेने के बाद में ऊन को जोड़ेंगे हम, किसी भी साइड से जोड़ लें आप ऊन को। तो चलिए हम सबसे अच्छा रहता है अगर कोई साइड से आप जोड़ें, यहाँ से जैसे हम जोड़ते हैं, ठीक है। देखिए ये हो गया। जोड़ लेने के बाद में ये ज़ीरो नंबर के कान्हा जी का है, तो अच्छा रहेगा अगर आप और भी पतला ऊन यूज करेंगी तो। ये हम कुछ मोटा यहाँ पे ऊन लिए हुए हैं, बनाकर देखते हैं। तो जोड़ लेने के बाद एक हम चेन ले लिए। एक चेन लेने के बाद में एक चे एक डबल क्रोशिया, एक चेन से, ये जो आप देख रही हैं चेन, यहाँ एक चेन से हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये हो गया। फिर अगली चेन से दो डबल क्रोशिया, एक और ये हो गया दो डबल क्रोशिया। हम ज़्यादा लंबा नहीं बना रहे हैं, आप देख रही हैं छोटा हम बना रहे हैं यहाँ पे। अब इस धागे को हम कट कर लेते हैं जो यहाँ पे हम जोड़े हुए थे। ये हो गया। अब देखिए फिर से हम अगला चेन से एक चेन से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, क्योंकि यहाँ हमें घेरा फैलाना भी है। तो यहाँ पे अगर घेरा थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा बनता है, यानी कि ये चौड़ाई जो आप देख रही हैं थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा बनता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, देखने में तो अच्छा ही लगेगा कान्हा जी का पोशाक। और अगर आप चाहती हैं तो फिर पतला ऊन यूज करें यहाँ पे। देखिए इस तरह से हम इस राउंड को पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
तो इसे यहाँ से यहाँ तक बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं, एक चेन से दो डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये जो ड्रेस बना रहे हैं ये आप किसी भी नंबर के कान्हा जी का बना सकती हैं। जैसे कि अगर आपको तीन से चार नंबर के कान्हा जी का बनाना है तो चोली बना लें, या पाँच से छः नंबर के कान्हा जी को बनाना है तो उनका भी चोली बना लें। चोली बना लेने के बाद सेम तरीका यही रहेगा कि एक चेन से दो डबल क्रोशिया हम यहाँ पे करेंगे। और देखिए ये जो आगे जो हम बतला रहे हैं इसमें भी तरीका यही रहेगा, बस एक जगह सिर्फ अंतर आएगा। तो देखिए यहाँ पे जोड़ लिए, जोड़ने के बाद दो दो चेन ले लिए, बगला चेन से एक डबल क्रोशिया बना लेते हैं। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि हमें डबल क्रोशिया नहीं बनाना है। देखिए एक ही चेन मात्र है, एक चेन मात्र है। अब हम इसे फंदे को यहाँ से इस तरीके से निकालें, दो का एक करेंगे, फिर से फंदे को इस तरीके से निकाले, दो का एक किए, फिर से हम दो का एक करेंगे। तो यहाँ पे हम तीन बार किए दो का एक, ठीक है, तीन बार किए। अब फंदे लेंगे हम। अब फंदे लेने के बाद में इस चेन से इस चेन पे हुक को डालेंगे और यहाँ तीनों को या तो आप दो बार डबल क्रोशिया कर सकती हैं। देखिए एक डबल क्रोशिया हो गया यहाँ पे, फिर यहाँ पे और हम करेंगे दो डबल क्रोशिया, एक ही चेन से कर रहे हैं, तीन डबल क्रोशिया, चार, पाँच, छः। तो देखिए यहाँ पे हम छः डबल क्रोशिया करेंगे क्योंकि ये छोटे से कान्हा जी का है। अगर अगर आप ऐसा बनाना चाहती हैं, इतना बनाना बनाना चाहती हैं तो फिर आप आठ डबल क्रोशिया कर सकती हैं। इस पे देखिए हम आठ डबल क्रोशिया किए हुए हैं। तो छः के बाद हम सात ले लेते हैं। सात के बाद जो आठवां हम करेंगे वो हम फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद इस तरह से तीनों एक साथ हम यहाँ पे बंद कर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा आठवां। देखिए इस तरह से हमें बनाना है। अब फिर से अगला चेन पे हम हुक को डालेंगे, एक निकाले हम फंदा, दो का एक करेंगे, एक हो गया, ये हो गया दो और ये हो गया तीन। बस तीन बार हम किए। अब फिर से हम फंदे लेंगे और इस स्थान से फिर से हम आठ डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, आठ हमें करना है, पाँच, छ, सात और आठवां में तीनों को एक साथ, ये हो गया आठ। तो देखिए ये इस तरह से बन गया। अब हमें क्या करना है, फिर से तीन बार, एक, दो और ये रहा तीन, ये हो गया। तो इसी तरह से हम इसे पूरी गोलाई में बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। ये सिर्फ अभी यहाँ पे इतना बना है, पूरी गोलाई में इसे हम बना लेंगे। देखिए ये हम इस वक्त लास्ट बना रहे हैं यहाँ पे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये रहा आठ। आठ बन गया। अब इसे लाकर यहाँ पे जोड़ देंगे। ये जो एक दो तीन हम बनाए हुए थे, तो ये पहला है, यहाँ पे जोड़ेंगे दो का एक, फिर दूसरा में भी हम करेंगे दो का एक और तीसरा में भी करेंगे दो का एक। जो तीन हम बीच में लिए हुए थे तीनों पे हम दो का एक कर लिए। अब देखिए अब फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, देखिए इस तरह से ये जो है, जो पहला डबल क्रोशिया है उसे हम नीचे की ओर से लेंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से लिए। अब इसे दो बार, दो या एक ही बार हम यहाँ पर दो का एक किए हैं। अभी फंदा हमारे पास है, फिर से फंदा लेंगे और फिर से हम, अगर आप इसे चाहें तो ऊपर की ओर से भी कर सकती हैं। जैसे कि देखिए हम ऊपर से करते हैं, देखिए ऊपर से आप लोगों को आसानी होगा। तो देखिए ये पहला जो डबल क्रोशिया है उस पर हम हुक को डालेंगे। यहाँ तीन हो गया, यहाँ ये हो गया पहला डबल क्रोशिया। तो इस पे हम हुक को डालें, एक हो गया, फिर इस पे डालें, फिर तीन फंदा हमारे पास रह गया, फिर फंदे को लेंगे, फिर इससे लेंगे। तो अब हमारे पास देखिए दो का एक करेंगे, चार फंदा हो गया। फिर से दो का एक करेंगे, फिर से अगला से लेंगे, दो का एक करेंगे, अगला से लेंगे, दो का एक करेंगे, अगला से फिर से लेंगे, दो का एक, फिर अगला से दो का एक, दो का एक कर दिए। अब देखिए अब हमारे पास जितना भी फंदा हो गया सबों को हम एक साथ इस तरीके से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद एक चेन लेंगे। एक चेन लेने के बाद ये यहाँ पे लास्ट जहाँ है यहाँ पे हम लाकर इसे इस तरीके से बंद कर देंगे। तो देखिए ये उठा हुआ कुछ इस तरह का बनकर सामने आएगा, जो कि हम यहाँ भी बनाए हुए हैं। फिर आगे हमें दूसरा भी इसी तरह से करना है। तो दूसरा करने के लिए हम तीन बार, देखिए एक, ये हो गया दो, बीच में हम तीन बार लिए थे और ये हो गया तीन, तीन बार इस तरह से हम ले चुके। अब फिर से फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद दो का एक, फिर से फंदे, फंदे लेने के बाद फिर से हम दो का एक करेंगे, फिर से फंदे लेंगे, दो का एक, फंदे लेंगे, दो का एक, फिर से फंदे लेंगे, दो का एक, फिर से फंदे लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर से फंदे लेकर दो का एक करेंगे। तो देखिए ये हो गया। अब इन जितना भी फंदा है सबों को हम एक साथ बंद कर देंगे। एक साथ बने बंद करने से स, के समय में इसे हम थोड़ा सा टाइट भी कर लेंगे। देखिए इस तरह से टाइट कर लेंगे और एक चेन यहाँ पे बना लेंगे। अब अगला जो लास्ट यहाँ पे आता है यहाँ पे लाकर हम इसे दो का एक कर लेंगे। तो देखिए ये इस तरह से इस तरह से ये बनकर सामने आया आपका। अब फिर से अगला हम करेंगे तीन, बीच में हमारा यहाँ पे तीन था, तो ये रहा एक दो तीन, एक दो और ये रहा तीन। तो देखिए इसी तरह से बनाते हुए हम इसे पूरे गुलाई में कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे अब हम लास्ट बना रहे हैं, सबको बना चुके हैं, ये लास्ट फूल यहाँ पे बन रहा है। तो देखिए यहाँ एक साथ सबों को फिर से बंद कर दिए और यहाँ पे लाके इसे हम इस तरह से बंद किए। ये फिर से देखिए इस तरह से बनकर तैयार हो गया। तो देखिए यहाँ पे टोटल आप देख रही हैं इतना यहाँ पे बन के इस तरीके से तैयार हो चुका है। तो ये एक लाइन में हो गया। एक लाइन और हम करेंगे और इस पे हम, इस पे भी हम दो लाइन किए हुए हैं, देख रही हैं आप, दो नहीं तीन लाइन इस पे किए हुए हैं। एक लाइन ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये।
तो इस पे हम दो लाइन ही करेंगे मात्र, क्योंकि ये छोटे कान्हा जी का और आप जितने बड़े कान्हा जी का बना रही हैं, मान लिया जाए आप ये बना रही हैं या तो मान लिया जाए ये छः नंबर के, पाँच से छः नंबर के कान्हा जी का बना रही हैं, तो आप ये चीज़ जो है सो और बढ़ाती चली जाएँ, बढ़ाती चली जाएँ ये चीज़ आप। तो हम यहाँ पे देखिए अब आगे बीच में यहाँ ये दो जो फूल आपको दिख रहा है इसके बीच में यहाँ पे हमें फिर से इसी डिज़ाइन को बनाना है। तो किस तरह से हम बनाएंगे, सबसे पहले तो एक यहाँ पे हम ले लेंगे, ये एक हो गया। अब जो तीन हम लिए हुए थे तो बीच का जो है ये यहाँ से हम फिर से आठ डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, इसी तरह से आठ करेंगे, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ओ सॉरी, आठवां तो हमें इस तरीके से करना था, फंदे लेकर तीन को, तीनों को एक साथ इस तरह बंद करना था, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हम यहाँ पे बीच में बना लिए, दोनों के बीच में बना लिए। अब ये बन गया। अब देखिए अब हमें फिर से बीच में तीन चेन लाना है, तीन या चार लाना है, क्योंकि हमें बढ़ाते भी चले जाना है। तो एक ये बचा हुआ था इसे ले लिए। अब यहाँ से एक हम ले लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे गोलाई में हमें बढ़ाते चले जाना है ताकि ये टाइट ना हो, गोलाई फैले और। तो यहाँ से एक यहाँ से लेंगे, बीचों बीच से एक लेंगे इस तरह से, फिर से एक लेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे हो गया एक इस साइड से और तीन इस यहाँ बीचों बीच से, तो चार हो गया। अब एक और हम यहाँ से लेंगे, तो देखिए अब हमारा यहाँ पे पाँच हो गया, ये आपका पाँच हो गया। अब ये बीच का रह गया, एक दो तीन, तीसरा पे हम बना लिए हैं, एक दो बचा हुआ है। तो बीच जो, बीच का जो है इससे हम फिर से आठ कर लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात और आठवां में हम तीन का एक करेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब फिर से हमें यहाँ पे किस तरह से करना है। ये बचा हुआ एक था, इसे हम इस तरह दो का एक किए, ये यहाँ से हम एक बार लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर हम यहाँ बीच से लेंगे, हाँ देखिए यहाँ बीच से लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर ये साइड से लेंगे, दो का एक करेंगे, यहाँ से दो का एक करेंगे और फिर ये तीन में से एक से हम दो का एक करेंगे। अब ये जो बीच का बच गया इससे हम फिर से आठ ले लेंगे। तो इस तरह से हम बनाते हुए ये दूसरा लाइन को भी कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए अब ये हम पूरा इस तरह से कंप्लीट कर लिए, इसे कंप्लीट किए हैं। अब दूसरा यहाँ पे फिर अगला लाइन बुन रहे हैं, तो उसके लिए ऊपर से हम लेंगे, दो फंदों को एक साथ बंद कर दिए, दो बचा रह गया, फिर इन दो फंदों को बंद किए, तीन हो गया हमारे पास। तो जैसा हम फूल बनाए थे उसी तरह से बना लेंगे यहाँ पे हम। ये हो गया लास्ट का। अब सबों को हम एक साथ यहाँ पे बंद कर देंगे। ये हो गया, एक चेन ले लिए। अब यहाँ पे लाके इसे सबसे पहले बंद कर देंगे। अब देखिए, अब यहाँ बीच में, बीच में जो पाँच हमारे पास बच रहा है, तो ये पाँच जब आ, आप जब बड़े कान्हा जी का बनाएंगी, ये तो अभी यहाँ पे लास्ट हो जाएगा, तो ये तो लास्ट हो जाएगा, ये समझ में आ जाएगा छोटे कान्हा जी का। लेकिन जब आप बड़े कान्हा जी का बनाएंगी तो जैसे कि यहाँ से, यहाँ से फिर दो फूल आप निकाल लें, यहाँ से दो निकाल लें, तो बढ़ते चला जाएगा आपका। अगर एक और एक करेंगी तो फिर यहाँ पे आपको ये चीज़ ज़्यादा आ जाएगा, यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया हम दे रहे हैं ये ज़्यादा आ जाएगा। और अगर आप यहाँ से पाँच से फिर दो इस तरह से बना लेंगी, एक जगह से दो फूल बना लेंगी, तो आपका बड़े कान्हा जी का भी बन जाएगा। तो इस पे तो हम चूँकि ये हमारा दूसरा लाइन ही यहाँ पे हो जाएगा ख़त्म, ये इसके बाद हम ये चीज़ बनाएंगे, जो यहाँ पे ये चीज़ बनाए हुए हैं इसे बनाएंगे हम। तो इस तरह से चलिए हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेते हैं। तो इसी तरह से हम बनाते हुए इस लाइन को सबसे पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए हम इस तरह से इसे पूरा यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं दो लाइन में। अब दो लाइन में कंप्लीट कर लेने के बाद में अब हम ये चीज़ बनाएंगे यहाँ पे। तो ये चीज़ बनाने के लिए क्या करेंगे, हमारा यहाँ तक हम ले आए हैं, इसके ठीक बीचों बीच में यहाँ पे फंदे लेंगे और ठीक बीचों बीच का जो चेन है वहाँ पे हम हुक को डालेंगे और डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, देखिए दस में भी अभी कुछ और यहाँ बाकी है तो हम पंद्रह डबल क्रोशिया डालेंगे। उस पर भी हम पंद्रह डबल क्रोशिया डाले हुए हैं और पाँच ले लेते हैं। तो ये रहा ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये रहा पंद्रह। देखिए पंद्रह बना लेने के बाद में अब हम इसे यहाँ पे ला के जोड़ देंगे इस तरीके से, फिर एक चेन ले लेंगे, फिर से बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए ये इस तरह से बनकर आपका आ जाएगा यहाँ जो हम ये बनाए हुए हैं, ठीक है। तो इसी तरह से फिर से हम फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद बीचों बीच का जो यहाँ पे है चेन, बीचों बीच का चेन से हम उठाकर पंद्रह डबल क्रोशिया तैयार करेंगे इस तरह से और इसे भी बना लेंगे हम। तो इस तरह से हम इसे बनाकर यहाँ कंप्लीट करेंगे। तो आपका यहाँ बनेगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ बनकर आपका यहाँ पे तैयार होगा। लेकिन देखिए इस पर संख्या कम है, उस पर चूँकि छोटे कान्हा जी का यहाँ हम काफ़ी नज़दीक नज़दीक में और दो ही बार हम किए हैं और इस पर हम तीसरा भी, इस पर हम तीसरा राउंड भी ये फूल का चला चुके हैं। और जब हम तीसरा बना रहे थे तो यहाँ से हम दो नहीं निकाले, इसी स्थान से हमें दो फूल इस तरह से निकालना था, लेकिन हम नहीं निकाले, इसलिए यहाँ पे आपको इस चीज़ का कम पड़ गया संख्या। तो ये हमें अच्छा लगा इतना में ही, यानी छः में ही हमें अच्छा लगा, इसलिए हम इसे बढ़ाए नहीं। जैसे और हम बड़े कान्हा जी का बनाते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम चार से पाँच नंबर के कान्हा जी का बनाते हैं, तो फिर हम यहाँ पे एक से दो बना लेते हैं, एक हम इस तरह बनाए फिर दूसरा भी बना लेते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से आप उसे बढ़ाती चली जाएं। देखिए अब ये तो हो गया, अब ये होने के बाद ये चीज़ किस तरह से पड़ा है ये भी देखिए। दूसरे कलर का ऊन को हम जोड़ लेंगे यहाँ पे। देखिए हम यहाँ से जोड़ेंगे, यहाँ से जोड़ लेंगे, ये जुट गया। अब हम एक चेन ले लेंगे, जोड़ने के बाद एक चेन ले लिए। अब देखिए अब ये जो है, ये जो डबल क्रोशिया इसे हम नीचे की ओर से लेंगे, नीचे की ओर से इस तरह से लेंगे और एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे, ये एक डबल क्रोशिया। फिर से अगला पे हुक को डालेंगे और एक बनाएंगे। तो इसी तरह से हम पंद्रह हमारे पास यहाँ है तो हम टोटल में बनाकर इसे कंप्लीट करेंगे। तो बस आपका ये चीज़ आ जाएगा। अगर आप इसे ऊपर से, इस पे हम उसी तरह से लिए हुए हैं, ऊपर से लेंगी तो फिर आपका ये जो चोटी देख रही हैं आप, ये चोटी नहीं आएगा, इसलिए हम इसे नीचे से ले रहे हैं। देखिए इस तरीके से नीचे की ओर से और अगर आप ऊपर की ओर से लेंगी इस तरीके से तो फिर ये जो चोटी देखने में जो सुंदर लग रहा है वो चोटी आपका नहीं आएगा। तो बस इस पे और कुछ भी नहीं किए हुए हैं हम। ये ड्रेस यहाँ पे आपका बनकर कंप्लीट होता है। और बाकी बाद मोती वगैरह हम बीच बीच में इस ड्रेस में यहाँ पे डाल दिए हैं। देखिए या ये इस तरह से बन जाएगा। तो मोती हम यहाँ पे डाल दिए हैं, जैसे यहाँ बीच बीच में जहाँ आपको इच्छा करता है आप वहाँ डाल दें। यहाँ पे हम तीन तीन डाले हुए हैं इस तरह से। अभी हम इस पर आप चाहे तो इसे आप पेस्ट कर सकते हैं। हम अभी यहाँ पे पेस्ट भी नहीं किए, सिलाई भी नहीं किए हुए हैं। तो देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा। ये तो समझ में आ गया आप लोगों को किस तरह से ये पोशाक बना हुआ है। अब चलिए अब हम देखते हैं कि ये पगड़ी किस तरीके से बनाएंगे। तो पगड़ी बनाना बहुत ही आसान है। पगड़ी बनाने के लिए इस तरह से हम उनको ले लेंगे और यहाँ पे हम चेन की संख्या लेंगे तीन, एक दो तीन। अब यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक नौ। नौ बना लेते हैं यहाँ पे। देखिए नौ बना लिए। अब इसे टाइट कर लेंगे इस तरीके से टाइट कर लिए। इसे यहाँ पे गांठ देकर बाद में हम यहाँ कट कर लेंगे उनको। अब हमें तीन चेन बनाना है, एक दो तीन, तीन चेन बना लिए, पलट लेंगे। पलटने के बाद प्रत्येक से दो दो डबल क्रोशिया हम बनाएंगे, प्रत्येक से दो दो डबल क्रोशिया, प्रत्येक चेन से एक और फिर इसी चेन से एक और डबल क्रोशिया। तो इसे हम बनाकर यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए इसे हम दो लाइन में बनाकर कंप्लीट किए और ये चूँकि हम एक नंबर के कान्हा जी का बनाए हुए तो इसे तीन लाइन में बनाकर कंप्लीट किए। तीसरा जो हम लाइन बनाए हैं वो एक चेन से दो डबल क्रोशिया, दो बीच किए, माने यानी कि दो अलग अलग चेन से अलग अलग डबल क्रोशिया, फिर तीसरा चेन से दो डबल क्रोशिया, इस तरह से करते हुए हम तीसरा लाइन उसका बनाकर कंप्लीट कर लिए। लेकिन ये चूँकि जीरो नंबर के कान्हा जी का बना रहे हैं तो छोटे कान्हा जी का हमारा यहाँ पे, इसलिए हम यहाँ पे दो लाइन में ही इसे बनाकर उनको यहाँ पे कट कर लेंगे। अब हमें सुई का ज़रूरत पड़ेगा।
देखिए इसे हमें किस तरीके से करना है। ये हम बना लिए, ये बना लेने के बाद में, ये बना लेने के बाद में ये पगड़ी का इसे हम जब रूप देंगे तो इस तरीके से और इस तरीके से देंगे। तो देखिए इसे अब हम यहाँ पे सुई में ऊन पिरो चुके हैं। अब इसे हमें क्या करना है, इसे हमें इस तरीके से इसे यहाँ पर लाकर सीना है। तो यहाँ पे हम इसी ऊन से सिल लेते हैं। ये हो गया। अब इसे क्या करेंगे, इस तरह तरीके से मोड़ कर, ये चूँकि जीरो नंबर के कान्हा जी का है तो मोड़ कर हम और इसे इस तरीके से बना लेंगे। देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे इसे। तो यहाँ भी हम सिल लेते हैं। सबसे पहले इसे ऊपर से हम इस ढंग से सिल लेंगे। इसी कलर का हम ऊन दे रहे हैं इसलिए आप पता आपको बिल्कुल भी नहीं चलेगा। देखिए यहाँ भी हम सिल लेंगे इस ढंग से, यहाँ पे भी सिल लिए और यहाँ पे भी। अब हम इसे गांठ लगा लेंगे अंदर की ओर लाकर, क्योंकि बाहर से तो अच्छा लगेगा नहीं। देखिए ये ये हो गया। अब हम यहाँ पे जो ऊन है हमारा इसे कट कर लेंगे और देखिए इसे भी हम, इसे तो अंदर हम अंदर की ओर हम डाल लेंगे, क्योंकि सब ऊन अगर आप कट कीजिएगा तो खुलने का भी डर रहता है। तो जो हमें लगे कि हाँ यहाँ जहाँ हम गांठ अच्छी तरह से बांध चुके हैं बस उसी स्थान का ऊन हमें कट करना होता है। तो देखिए अब ये पगड़ी आपका कुछ इस तरह से यहाँ पे बनकर तैयार हुआ। अभी आधा अधूरा है अभी इस वक्त। अब हम दूसरा ऊन लेंगे और देखिए ये चूँकि छोटे कान्हा जी का है तो हम यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया करेंगे। एक, ये एक तीन से हो गया तो यहाँ दो हो गया, ये तीन और ये चार और ये पाँच, पाँच हो गया। अब इसे टाइट कर लेंगे। देखिए इसे टाइट कर लिए हम। ये पांच डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाए। अब आप एक बार लगा के देख लें इसे कि पांच डबल क्रोशिया यहाँ पे ठीक बैठ रहा है या छोटा हो रहा है, बड़ा हो रहा है, क्या हो रहा है, ये देख लें। देखिए यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया का हम डाले हुए हैं, तो इसे हम यहाँ पे इस तरीके से सी लेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरीके से, तो हम इसे सात कर लेते हैं या पांच इसे हम कट कर लेते हैं और इस बार जो हम अगला बनाएंगे उसे हम सात डबल क्रोशिया कर लेते हैं।
यहाँ पे हम उनको टाइट करते हुए इसे कट कर लेंगे और अगला जो बनाएँगे वो सात करेंगे। ये सब मिलकर आपस में यहाँ पे देखिए इसे हम इस तरीके से अंदर की ओर डाल लेंगे। हो गया। एक बार और दूसरी जगह पे से निकाल लेंगे तो ये भी हो जाएगा। देखिए अब इसे एक और बना लेते हैं सात डबल क्रोशिया का। देखिए बना लेने के बाद में इसमें हम आउटलाइन भी दे लेंगे, जैसा कि हम उस पर आउटलाइन दिए हुए हैं। देखिए किस ढंग से हम देंगे। कोई आप ऊपर से दे सकती हैं, कोई नीचे से दे सकती हैं। जैसे कि देखिए इसमें ऊपर से पड़ा हुआ है और इसमें नीचे से पड़ा हुआ है, यानी कि जो चीज़ ये हम किए हुए हैं। तो एक में ऊपर से दिए, एक में नीचे से दिए हुए हैं। तो हम चलिए इस पर सबसे पहले तो यहाँ पे ला के उनको जोड़ेंगे हम। इस तरीके से उनको जोड़ लिए और अब हम चलिए नीचे की ओर से ही निकाल लेते हैं। देखिए तीन का एक करेंगे। हमें यहाँ पे ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, हमारे कान्हा जी काफ़ी छोटे हैं, सबसे छोटे साइज़ के कान्हा जी हैं, तो हमें ज़्यादा यहाँ पे बड़ा नहीं करना है। देखिए इस तरीके से। और अगर आप चाहते हैं तो दोनों आप इसी तरह से बना लें, फिर पलट कर सिर्फ आप रख दें तो भी आपका वही काम करेगा। जैसे कि देखिए इसे हम यहाँ पे कट करते हैं, कट कर दिए तो इसे हम पलट लेंगे इस तरह से। अब पलट लेंगे तो आपका इस ढंग से एक आ गया यहाँ पे। इसे हम कर लेंगे अच्छी तरीके से और ये जो लिए हैं इसे भी हम इसी तरह से मिड़ लेंगे। मिड़ने के बाद ये दोनों को मिलाते हुए सुई धागा की मदद से हम यहाँ पे सिल लेंगे। देखिए यहाँ पे हम सिल लेंगे और सिलने के बाद में इसे यहाँ पे सिल लेंगे। ये सब हम कट कर लेंगे, अंदर की ओर डाल लेंगे। एक मोती यहाँ दे दे आप, छोटे कान्हा जी का है तो एक मोती यहाँ पे आपका ठीक लगेगा। जहाँ भी आप देना चाहती हो एक मोती आप दे लें, या तो आप इसे एक भी रख सकते हैं मात्र। देखिए आप इस तरीके से भी कर सकती हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। इसमें हम क्या किए हुए हैं, दो बना लिए हैं, देख रही हैं आप, एक और एक दो, दो बना लेने के बाद में एक हम इस तरह से पलट दिए। अब देखिए ये चीज़ देखिए आप, दोनों एक ही तरीका से बनाए हुए हैं, सिर्फ दोनों को अलट पलट कर हम रख लिए हैं। तो पलट कर हम लगा लिए हैं, एक यहाँ पे लग गया, एक यहाँ लग गया, और लग जाने के बाद यहाँ पे हम तीन मोती एक जगह दे दिए हैं। तो ये देखने में सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से पगड़ी बना लें। और इस पे आप अगर कुछ और काम करना चाहती हैं मोती वगैरह का, तो आप मोती वगैरह का और भी यहाँ पे छोटी-छोटी जो मोती होती है, काफ़ी छोटे जो हमारे होते हैं, हम यहाँ पे कुछ काम ज़्यादा इस पे नहीं करना चाहें वरना छोटे छोटे मोती भी आप यहाँ पे डाल सकती हैं इस तरह से। इस तरीके से डालकर आप इसे और भी सुंदर बना सकती हैं एक लरी के टाइप में देकर, या तो फिर आप इसे यहाँ पे एक लटकन बनाकर भी डाल सकती हैं, वो भी देखने में अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये कान्हा जी का पोशाक अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.